फर्स्ट वाइत की खबरे लगतार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं मेरट के टीपी नगर थाना शेतर के जगननात पुरी में अलुमीनियम गलाने वाली फैक्टरी है फैक्टरी में लगा बॉयलर फटने की घटा सामने आई जहां बॉयलर फटने से फैक्टरी में काम करने वाले लोग कम भी रूप से घायल हो गए घटना के बाग पूरे इलाके में हरकंप मच गया और सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची जहां उन्होंने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया बताया जा रहा है कि फैक्टरी में काम चल रहा था जहां दोपहर अचानक एक जोरदार धमाका हुआ बॉयलर फटने से मौके पर अंधेर चा गया काम कर रहे मजदूर घायल अवस्था में इधर उधर पड़े हुए करा रहे थे धमाका इतना जोरदार था कि बॉयलर फट कर कई टुकडों में बढ़ गया और सड़क पर जा गिरा जिसकी चपेट में आने के बाद दो रहागीर भी घायल हो गए सूशना पाकर दमकल की गाडियों ने आग पर काबू पाया हाद्स के बाद पुलिस के अधिकारी जाच में जुट गए घड़ना के बारे में मुख्य अगनी मिशन अधिकारी का कहना है कि हाद्से की जाच की जा रही है जाच के बाद ही कुछ भी कहा जा सकता है Bureau Report, 1st by Team